हेलो वाई तो मैं हूँ हिमाड सुसारन तो आज हम एक इंक्यूब्लेटर के बारे में बात करेंगे तो वह इंक्यूब्लेटर है यह वाला देख लो है अधिक जरूरत नहीं क्यार मैंने जितने भी अपडेट दिया है वह अब रिट एकदम सी है तो इसलिए हैं अभी आप पिच्छे की वीडियो पी जाके देख सकते हो दिवाली के आसपास आने वाली इवेंट मैंने जोगी दिया है वह एकदम से इवेंट उसमें से 90% इवे के है कि हमें ठोड़ा ऊकलद की या आपको बताया यादिवाली की ऐसपास एक रेतन इन्कुले ड्याता है तो यह समझे हो एक हिंट है यह हमको ठोड़ा हिंट मिल है तो यह जो यह रहिव बीट वाल है ना ही इन्कुलेट वार ni चांस बन रहे हैं तो अपको पताया यह को पता नहीं होगा अगर बहुत से बंदों के पास यह होगा तो अपने एक यह वाला भी है इंक्यूलेटर जो आपको मैं दिखाए है अभी यह पियाने की तांस बन रहे हैं और उसी के साथ यह जो यह टोप वाला बंडल है ना और टोप वाला मिर पर इतना अच्छी नहीं पर इसकी यह वाली इसलिए पर पच्छी लगी है और अभी हम बने वाले बंडल के बार में बातś करते हैं यह जो यह दो वंडल आना उसमें से हो भी जो बनीम फलेने उसके ज्वाटा जाब Talk है उर से आमेंज़़ आजवर मैंद यह न के पास वराने के मैस्त को हैं तो मैह यह जोकरवाला अब यह फिर से हसोगे तो बहुत कम है कि कि यह कम है आपको पता है फ्रीफर क्विए फ्रीफर ग्रीन क्रीमिनल जैसे बंडल को रिटन में दे सकती है तो बहुत जोकर तो है कि उसके सामने कि इतना ही बोल रहा हूं क्योंकि दिवाले के पास हमको एक इनक्यूबलेट रहना वो रिटन देखने को मिलता ही है तो ज्यादा जांस बैस बनी वाले गया है पहले तो यार जो अपना वो गोल्डन शेड़ वो कौन से बंडल है उसके चांस थे मगर अभी चांस बढ़ गए है बैस इतने बोलना क्यों रिटन दो आने यार अपनी देखाविया एके भी रिटन आगई यह तो अब भी आई थी आपको पता हो तो एके तो अपने गेम के अंदर अभी आई थी कुछ महीनों पहले ही और इसको भी फिर से रिटन में दे दिया और अपनी जो MP40 आपकर MP40 कि उसको वे तीन दिन बार रिटन में दे दिया तो वही आप यह भी सौजलो कि बनी बंडल भी रिटन में आ सकता है कुछ नहीं कह सकते हैं पैस इतना ही बोलना था इस वीडियो में अभी आपको हसना है तो आप हस सकते हो बैस मेर कुछ इतना वो बताना था वीडियो के अ कि और जो भी नेक्स्ट अपडेट मिलेगा तो मैं आपको सबसे पहले बदा दूंगा तब तक के लिए बात